नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपकी अपनी दोस्त निष्ठा और तहे दिल से स्वागत है आप सभी का आपके अपने फेवरेट प्रोग्राम स्टार्टअप इंडिया में। जी हाँ दोस्तों, जिंदगी बेहद ही खूबसूरत है, बस शर्त है कि एक ख्वाब होना चाहिए, एक आरज़ू होनी चाहिए, एक तमन्ना होनी चाहिए और एक ख्वाहिश होनी चाहिए। ऐसा ही एक ख्वाब, ऐसा ही एक सपना, ऐसी ही एक ख्वाहिश हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने देखी है, जिनका सपना है कि देश का हर एक युवा अपने खुद के पैरों पे खड़ा हो सके, वो नौकरी के लिए कहीं दर दर भटके नहीं। जी हाँ दोस्तों, और तब शुरुआत हुई है स्टार्टअप इंडिया की। स्टार्टअप इंडिया दोस्तों, जैसा कि मैं हमेशा आप सभी को बताती हूँ, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, एक ऐसा मंच है जहाँ देश भर के startups, incubators, innovators, mentors, investors एकजुट होते हैं और कई सारे सपनों को मुकम्मल करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपकी मुलाकात एक ऐसी ही खास शख्सियत से कराने जा रही हूँ जो अपने आप में ही एक बहुत बड़ी नारी शक्ति की मिसाल है। मैं तहे दिल से स्वागत करना चाहती हूँ प्रियंका जी का। Welcome to our studio, thank you so much. चलिए दोस्तों, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं प्रियंका जी से कि आखिर उनका स्टार्टअप आइडिया है क्या। सबसे पहले तो प्रियंका जी, हमारे दर्शकों को अपने बारे में कुछ बताइए।
Thank you so much Nishtha, आपने मुझे यहाँ बुलाया। I am really honoured. मेरा नाम priyanka gupta है, जैसा कि उन्होंने बताया। मैं बेसिकली भोपाल से ही रहने वाली हूँ। मेरी स्कूलिंग भोपाल में ही हुई है। इसके अंदर मेरा ग्रेजुएशन हुआ है मैनिट से, NIT Bhopal से। फिर MBA किया हुआ है मैंने XIM Bhubaneswar से। इसके बाद MBA के बाद, जैसा कि हर किसी के साथ होता है, ये बहुत ही टिपिकल सी लाइफ रही है, इंजीनियरिंग फिर MBA, फिर उसके बाद में मेरा इनफैक्ट बैंक सेक्टर में भी जॉब लगा था। दो कंपनीज में मैंने जॉब की। कॉर्पोरेट लाइफ काफ़ी अच्छी चल रही थी। मंडे टू फ्राइडे हम काम करते थे, उसके बाद में पार्टीज करते थे। बट यहाँ से ये ही एक शायद एक वो सीड था जहाँ से मेरा स्टार्टअप की जर्नी चालू हुई। वहाँ पे काम करते करते आपको ऐसा लगता है आपने इतनी पढ़ाई की है, इतनी मेहनत की है आपने पूरी ज़िंदगी भर, बट आप शायद उसका कुछ भी इस्तेमाल कर नहीं रहे हो। आप एक छोटे से क्यूबिकल में बैठे हुए हो और वहीं काम करे जा रहे हो, और जिस काम का हो भी क्या रहा है आपको नहीं पता।
बिल्कुल प्रियंका, यहाँ पे आपने बहुत अच्छी बात कही कि प्रियंका जी ऑलरेडी कहीं जॉब करती थी, कहीं नौकरी करती थी और उसके बाद उन्होंने ये ख्वाब देखा कि वो अपना खुद का एक स्टार्टअप करे।
जी बिल्कुल।
दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी कि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की एक रिसर्च आई है जिसमें ये पता चला है, हम सभी जानते हैं वो विश्व की नंबर 1 यूनिवर्सिटी में से एक है, और उसमें ये पता चला है कि कई सारे युवा देश में हमारे ऐसे हैं जो नौकरी कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, और जॉब करते करते उन्हें ये आइडिया आता है कि हम अपना खुद का बिजनेस करें, खुद का स्टार्टअप करें। क्योंकि प्रियंका जी, हम देखते हैं हमारा जो देश है ये युवाओं का देश है। यहाँ 7 मिलियन यंगस्टर्स, युवा लोग निकलते हैं, बच्चे अपना ज़िंदगी में करियर बनाने के लिए ग्रेजुएट होते हैं हर साल, और उसमें से 55% बच्चे ऐसे हैं जो सिर्फ ये ख्वाब देखते हैं कि हमें स्टार्टअप करना है, हमें कोई कॉर्पोरेट लाइफ नहीं जीनी है।
जी।
तो इसके बारे में मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आपको भी नौकरी करते करते, जैसा कि आपने बताया, ये ख्याल आया, तो आपका आइडिया एग्जैक्टली है क्या, आपने क्या सोचा? जैसे 9 to 5 की एक नौकरी होती है, फिक्स सैलरी मिलती है, हर हफ्ते हर महीने आपकी बैंक अकाउंट में वो बैलेंस आ जाना है, फिर आपने ऐसी क्या स्पार्क आई आप में कि आपने ये आइडिया सोचा?
स्पार्क की अगर मैं बात करूं तो उसी समय चेन्नई फ्लड्स हुए थे, और जब चेन्नई फ्लड्स हुए तो हम सब जब सिर्फ न्यूज़ ही देख रहे थे कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, तभी एक मशहूर स्टार्टअप है हमारे देश का जिसने बोट्स लॉन्च कर दी थी चेन्नई में। वो एक ऐसा ट्रिगरिंग पॉइंट था जिसको सोच के मुझे ऐसा लगा कि हाँ, अगर आपको वाकई में एक इम्पैक्ट लाना है सोसाइटी में, आप कुछ बदलना चाहते हैं और आप वाकई सही मायने में काम करना चाहते हैं, तो एंटरप्रेन्योरशिप उसका काफ़ी सारे रास्ते हैं, बट एंटरप्रेन्योरशिप उसका जो सबसे नज़दीक रास्ता है जो मुझे दिखाई दिया, वहाँ से मैंने सोचना शुरू कर दिया कि क्या किया जा सकता है, किस तरीके की चीज़ें हो सकती हैं।
जी जी
शुरू से ही मुझे मैन्युफैक्चरिंग और construction में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था कि सामने चीज़ें बनती हुई दिखाई दें, पता चले क्या बन रहा है, कुछ नहीं ऐसे है वाले क्रिएशन वाले जो माहौल है उसमें।
जी जी हम्म जी
मैं वापस भोपाल आ गई, बैंगलोर में थी मैं बेस्ड, वापस भोपाल आई और मैंने construction कंपनी स्टार्ट करी।
जी हम्म
उसमें हमारा इनिशियली जो कॉन्सेप्ट था वो ये था कि हम जल्दी construction करेंगे, मशीनों के थ्रू construction करेंगे तो जल्दी construction हो जाएगा।
जी
करते करते हम मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ में हमने काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स करे। वहाँ पे हमको ये समझ आया कि एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी या एक warehouse day to day basis पे बहुत सारे सिविल मेंटेनेंस के काम करती है, इतना ज़्यादा कि उनकी इंटरनल एम्प्लॉयज़ की टीम ही होती है सिविल मेंटेनेंस वर्क की। इसमें ना सिर्फ उनको कॉस्ट बहुत ज़्यादा लगती है बट प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हैम्पर होता है।
जी
बार बार रिपेयर और मेंटेनेंस अगर नॉर्मल सी बात है, अगर कहीं पे भी होगा तो उनका मेन प्रोडक्शन लाइन बहुत ज़्यादा हैम्पर होती है।
जी
उसने हमें सोचने को बहुत ज़्यादा मजबूर किया और हमें यही लगा हमारी पूरी टीम को कि ऐसे इनोवेटिव सॉल्यूशंस निकाले जाएं जिनसे ये जो सिविल वर्क की प्रॉब्लम्स हैं इनका एक बार में ही सॉल्यूशन हो जाए, ताकि प्रोडक्शन सीमलेस हो और <clears throat> हमारा प्रोडक्शन कैपेसिटी है।
जी हम्म ओके हम्म
स्टार्टअप इंडिया के साथ साथ ही मेक इन इंडिया एक बहुत बड़ा कैंपेन है भारत सरकार का।
जी।
मैं कहना चाहूँगी हम एक शायद छोटे तरीके से उसमें भी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, because हमारी सर्विसेज की वजह से इंडस्ट्रीज़ अपने मेन काम पे कंसंट्रेट कर पाती हैं, ना कि नॉर्मल रिपेयर वर्क और जो सरदर्द वाले काम होते हैं उसमें।
बिल्कुल। हम्म
एक जो पहला प्रोडक्ट हमारा निकला है उसमें वो एक डस्टलेस फ्लोरिंग्स का प्रोडक्ट है।
हम्म
फार्मा कंपनीज में, फूड कंपनीज में उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है कि क्लीन एनवायरनमेंट हो। बाहर से तो सब जगह से वो डस्ट ब्लॉक कर देते हैं, बट फ्लोर से फिर भी डस्ट जनरेट होता है। तो हमने एक ऐसा केमिकल ट्रीटमेंट कहना चाहिए कि हम करते हैं फ्लोर पर, कंक्रीट फ्लोर्स पर ही, जिससे वो काफ़ी लंबे समय के लिए डस्टलेस हो जाता है, 10-15 साल के लिए डस्टलेस हो जाता है, जो कि एटलीस्ट 3 से 4 गुना बेहतर है जो अभी सॉल्यूशंस अवेलेबल है मार्केट में उसके कंपैरिजन में।
हम्म। जी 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 जी। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात यहाँ पे दर्शकों प्रियंका जी ने हमसे यहाँ पे शेयर करी है कि उनका जो इनोवेटिव आइडिया है वो ना सिर्फ स्टार्टअप इंडिया की तरफ से उसे कंट्रीब्यूट कर रहा है, बल्कि मेक इन इंडिया को भी इनका कंट्रीब्यूशन जा रहा है, क्योंकि इनका काम है निर्माण का, construction का, और इनकी रुचि स्टार्टिंग से ही रही है, शुरुआत से ही रही है कुछ भी क्रिएट करने के लिए, कुछ भी बनाने के लिए। बिल्कुल प्रियंका जी, यहाँ पे एक सवाल और मैं पूछना चाहूँगी। ज़िंदगी में हमेशा हमें कोई ना कोई स्पार्क चाहिए, कुछ ना कुछ नया चाहिए कि हम इससे प्रेरित हों और कुछ आगे करें, क्योंकि दिल मांगे मोर जैसे कि बोलते हैं। तो आपकी ज़िंदगी में ऐसी क्या इंस्पिरेशन थी, ऐसा क्या था कि आप रुकी नहीं और आगे बढ़ती रही?
सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी, मुझे मेरे पेरेंट्स का बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट है, स्पेशली मेरी मम्मी जो है उनका बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट है। एक इंसिडेंट मुझे हमेशा याद आता है। मेरा जो पहला जॉब था उसमें मैं भोपाल में पोस्टेड थी, लो पूरे MP का मुझे काम संभालना होता था, बट भोपाल में पोस्टेड थी। तो एक दिन शायद कहीं जाना था हमको, तो उनको मैंने ऑफिस बुलाया था। वो ऑफिस आई, उन्होंने मेरा ऑफिस देखा और वो इतनी ज़्यादा उदास हो गई <laughs> और उन्होंने ये सवाल उस दिन मेरे दिमाग में डाला था कि मैंने तुमको इस चीज़ के लिए नहीं पढ़ाया इतना ज़्यादा, ये नहीं है मेरी और तुम्हारी मेहनत का फल, और तुम ये छोटे से क्यूबिकल में बैठी हो, ये पूरा ऑफिस तुम्हारा होना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म।
ये उनके शब्द थे। उस दिन मैं ऐसी थी कि अरे ठीक है, कोई बात नहीं, आप छोड़ो, अपन चलते हैं या जो भी। एंड मैं ऑनेस्टली आपको बता रही हूँ निष्ठा, मैंने उस दिन उनकी बात को मजाक में उड़ा दिया था, बट अभी भी वो जो ऑफिस है वो मेरे रास्ते में आते जाते पड़ता है और मेरे को उसको देख के लगता है हाँ, उन्होंने उस दिन एकदम सही कहा था।
जी। हम्म हम्म
तो ये एक इंसिडेंट है जो है, बट मैं अगर ऐसे बोलूँगी कि एक एम्बिशियस होने का अगर जो सीड है तो वो शायद मेरे में मेरी मम्मी के ही थ्रू आया हुआ है।
हम्म हम्म। बिल्कुल, आपकी मम्मी आपकी इंस्पिरेशन है, आपकी माँ आपकी इंस्पिरेशन है, बहुत ही अच्छी बात है। और बहुत कम खुशकिस्मत बच्चे या बहुत कम खुशकिस्मत लोग ऐसे होते हैं जिन्हें परिवार का सपोर्ट मिलता है। यहाँ पे एक सवाल और मैं जानना चाहूँगी आपसे, कई सारे लोग होते हैं हमारे देश में, दुनिया में, परिवार में या फिर सोसाइटी में जो एक्सेप्ट नहीं करते हैं कि लड़की आगे बढ़ रही है या खुद का बिजनेस कर रही है, खुद का काम कर रही है, तो बहुत सारी हर्डल्स आती हैं, बहुत परेशानियाँ आती हैं, क्योंकि इतनी कम उम्र में आपने जो मकाम हासिल किया है वो मतलब काबिल तारीफ़ है। तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि सोसाइटी के ऐसे लोगों को, कोई एक महिला, कोई एक युवती जो इस समय आपको देख रही है, जो ये सोचती है कि हाँ सोसाइटी के कारण कहीं ना कहीं वो एक बैक स्टेप ले लेती है, वो आगे नहीं बढ़ना चाहती है, तो उसको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे कि कैसे अपने आप को एकजुट करके अपने एम्बिशन में लगें, अपने ख्वाब में लगें?
<clears throat> मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा लड़के लड़की में फ़र्क नहीं मानती, और मैं ये मानती हूँ कि अगर आप खुद एम्बिशियस हैं, आप खुद इतने पैशनेट हैं, आप में वो भूख है कि आप जाके कुछ पाना चाहते हैं, सोसाइटी क्या, आपको भगवान भी नहीं रोक सकते। आप की फैमिली आपको सपोर्ट करेगी, उनको करना पड़ेगा आपको सपोर्ट। एक जो बहुत बड़ा हर्डल जो मैं आज देखती हूँ सारी लड़कियों में, जो कि शायद उनको रोक रहा है बहुत ज़्यादा, वो और कोई नहीं बल्कि वो खुद ही है। हम शायद बड़े सपने ज़्यादा देखते नहीं हैं। जिस दिन हमारे सपने बड़े हो जाएंगे उस दिन हमें कोई भी नहीं रोक सकता। बहुत सारी महिलाएं हैं जो आज एग्जाम्पल हैं, ऑल्दो कम हैं, बट उनसे हमें सीख लेनी चाहिए और बस आगे बढ़ते रहें, बड़े सपने देखें। ये पहला स्टेप होगा और दूसरा स्टेप होगा उसके लिए बस पहला कदम बढ़ा दें। एक एक स्टेप करके ही आप आगे बढ़ोगे, एक बार में कोई भी आगे नहीं बढ़ता है।
बिल्कुल, बहुत खूबसूरत बात यहाँ पे दर्शकों हमारे साथ प्रियंका जी ने शेयर करी है कि आपको सपने बड़े देखने चाहिए और उसके लिए पहला कदम बढ़ाना बहुत ज़रूरी है, चाहे आप लड़का हो या लड़की, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी
माना कि हर लड़की कल्पना चावला या सानिया मिर्ज़ा नहीं बन सकती, पर मेरे ख्याल से हर लड़की अपने आप से रूबरू हो सकती है, अपना खुद का एक मकाम हासिल कर सकती है।
बिल्कुल।
बिल्कुल, और ज़िंदगी इतनी भी आसान नहीं होती क्योंकि आप एक स्टार्टअप करते हो, आपको उसमें कैपिटल चाहिए, पूंजी चाहिए, मार्केटिंग करनी है, काफ़ी सारी चीज़ें उसमें करनी रहती हैं। तो आपकी ज़िंदगी में जब आपने ये बिजनेस स्टार्ट किया, अपने खुद का स्टार्टअप स्टार्ट किया, तो क्या प्रॉब्लम्स आपने वहाँ पे फेस करी?
बहुत शुरू में मुझे एक गवर्नमेंट ऑफ MP की एक स्कीम है, मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना, वहाँ से हम लोगों ने इनिशियली लोन लिया था। काफ़ी अच्छी स्कीम है वो, उसमें सब्सिडाइज लोन हमें मिला, जिससे हमको सारे इक्विपमेंट्स वगैरह ख़रीदने थे और वो हमने ख़रीदे, उससे हमने काम स्टार्ट कर दिया। एक बार जब वो इनिशियल हेल्प हमें मिल जाती है 1-2 सालों के लिए, उसमें काफ़ी समय तक आपको इंटरेस्ट भी नहीं पे करना होता, इंटरेस्ट भी सब्सिडी है उसमें।
वो एक सपोर्ट, बहुत बड़ा सपोर्ट होता है वो एक स्टार्टअप के लिए शुरुआत में। उससे और दूसरा मेरा सबसे बड़ा डिसीजन ये था कि जब मैंने बैंगलोर में थी और जब मैंने सोचा कि मेरे को बिज़नेस करना है तो मैं भोपाल आके ही बिज़नेस किया मैंने, क्योंकि घर है यहाँ पर, तो छत और दाल चावल की तो गारंटी है।
जी जी, बिल्कुल, बहुत सही बात यहाँ पे प्रियंका जी ने कही है कि घर है भोपाल में तो आप भोपाल में अपना करियर इजीली बना सकती हैं, क्योंकि आपका खाना पीना माँ बाप सब यहीं पे हैं तो उठा ही लेंगे।
<laughs> जी।
बिल्कुल, एक सवाल और हम यहाँ पे आपसे जानना चाहते हैं प्रियंका जी कि जैसे कि आपने कहा आपको सरकार की योजना से बहुत कुछ हेल्प मिली, तो मैं अपने दर्शकों को यहाँ पे थोड़ा सा और ब्रीफ करना चाहूँगी कि हमारी मुद्रा योजना जो चल रही है उससे भी आप लाभ उठा सकते हैं। बहुत कम ब्याज दर पर आपको लोन दिया जाता है और बहुत सारे लोग आगे बढ़ चढ़ के इस योजना का लाभ ले रहे हैं। तो अगर आप अपना स्टार्टअप करना चाहते हैं तो बिल्कुल ज्वाइन करिए और आगे बढ़िए। यहाँ पे अटल इनोवेशन मिशन के अंतर्गत भी बहुत सारे इनोवेशन इंक्यूबेटर सेंटर्स खोले जा रहे हैं। इंक्यूबेशन सेंटर्स भी प्राइवेटाइज हो चुके हैं, तो अगर आपके पास जगह है, कुछ स्पेस है, तो आप अपना खुद का एक इंक्यूबेशन सेंटर खोल सकते हैं, आप अपना खुद का एक टिंकरिंग लैब जनरेट कर सकते हैं। तो इसके बारे में आपका क्या कहना है कि स्टार्टअप इंडिया में इतने सारे बेनिफिट है, यहाँ तक कि प्री इंक्यूबेशन ट्रेनिंग भी दी जाती है। अगर आप जानना चाहें कि इंक्यूबेशन सेंटर एग्जैक्टली है क्या और कैसे काम करता है, तो इसके बारे में थोड़ा कुछ बताइए।
<clears throat> Incubation centres काफ़ी सारे इस्टेब्लिश किए हुए हैं पूरे इंडिया में। उसका सबसे बड़ा फ़ायदा जो आपको मिलता है वो है नेटवर्क। तो किसी भी बिज़नेस में हम जितने ज़्यादा लोगों से बात करेंगे, जितने ज़्यादा लोगों से अपना आइडिया शेयर करेंगे, जितनी प्रॉब्लम्स हमारी शेयर करेंगे, उतनी ज़्यादा हमको बाहर से इनपुट्स मिलते हैं और हमें हेल्प मिलती है। एक एग्जांपल मैं शेयर करना चाहूँगी। पिछले ही साल दिसंबर के टाइम पे हमारा सेल्स एकदम डाउन था, हमारे पास में बिल्कुल भी रेवेन्यू जनरेशन सोर्सेज नहीं थे, ना ही नए प्रोजेक्ट्स थे। तब ये जो दोस्त आप बना लेते हैं, जो नेटवर्क होते हैं पहले, बाद में आप दोस्त बनाते हैं, उन्हीं में से कोई थे जिन्होंने मुझे इंस्पायर किया।
जी जी
मैं ये सोच करके बैठी हुई थी कि मुझसे तो सेल्स कभी होगी ही नहीं। उन्हीं में से किसी ने मुझे इंस्पायर किया, उन्होंने मुझे कहा कि आपसे क्यों नहीं होगी सेल्स, आपसे होगी, जब बिना पढ़े लिखे लोगों से हो जाती है तो आपसे तो होगी।
जी जी
आप जाओ वहाँ पे, एक सिर्फ एक आप बहुत ज़्यादा जो अपने मन से जो झिझक है वो आप निकालो बाहर, जाओ फैक्ट्रीज के बाहर खड़े हो जाओ और उनको पूछो कि हमें मिलना है आपसे, ज़्यादा से ज़्यादा वो आपको वापस लौटा देंगे।
हम्म हम्म हम्म
तो ये जो ऐसे क्रिटिकल पॉइंट्स होते हैं, जो आपके लो पॉइंट्स होते हैं, इसी समय पे जब आपको आसपास के सपोर्टर्स मिल जाते हैं, क्योंकि एंटरप्रेन्योरशिप जैसा कि सब कहते हैं बहुत ही लोनली जर्नी है।
जी जी जी
इसमें बहुत ज़रूरी है कि आप अपना खुद का नेटवर्क बनाएं, अपने दोस्त बनाएं, अच्छे कनेक्शंस बनाएं।
हम्म हम्म
वही लोग बुरे समय में हमको बाहर निकालते हैं और अच्छे समय में सेलिब्रेट करने के लिए भी वही लोग काम आते हैं।
जी बिल्कुल।
सो जी।
अगर आप स्टार्टअप से जुड़ते हैं, आप सिर्फ स्टार्टअप से नहीं जुड़ते हैं, आप तमाम उन लोगों से जुड़ते हैं जिनके पास अलग अलग ख्वाब होते हैं, अलग अलग आइडिया होते हैं और आपस में आप आइडिया एक्सचेंज करते हैं और एक नए स्टार्टअप को जन्म देते हैं। जी हाँ बिल्कुल प्रियंका जी, स्टार्टअप हब्स भी बहुत सारे बनाए गए हैं जो एक तरीके का संपर्क केंद्र है जहाँ पे आके एकजुट होकर आप आइडिया भी शेयर कर सकते हैं। बिल्कुल, मैं यहाँ पे आपसे एक सवाल और जानना चाहूँगी, क्योंकि ज़िंदगी में कोई भी बड़ा काम अगर आप करना चाहें तो अकेले नहीं कर सकते, आपको कहीं ना कहीं एक टीम की ज़रूरत होती है, कुछ फ्रेंड्स की, कुछ ग्रुप की ऐसी ज़रूरत होती है कि आप अपने ख्वाब को एक मुकम्मल स्थान पे लेके आ सकें। तो आपकी टीम के बारे में कुछ बताइए कि कितने मेंबर्स हैं, क्या क्या किसका रोल है।
बिल्कुल, हमारी जो ऑन पेपर टीम है, मैं बोलूँगी जो कि हमारी कंपनी में एम्प्लॉयड हैं या फिर फाउंडिंग टीम के मेंबर्स हैं, उसमें आज काफ़ी सारे, ऑफिशियली अगर मैं सारे एम्प्लॉयज़ की बात करूँ तो अराउंड 30 एम्प्लॉयज़ हमारे हैं। उसमें से कोर टीम में करीब 5 से 6 लोग हैं जो शुरुआत से हमारे साथ में जुड़े हुए हैं। इस टीम में, ये जो फाउंडिंग टीम है, इसके बारे में मैं बात करना चाहूँगी। ये सब वो लोग हैं जो आपको आपके लो पॉइंट्स पर सपोर्ट करते हैं और जो आप पे सबसे बड़ी बात और आपके आइडिया पे विश्वास रखते हैं। आइडिया पे कम, आप पे ज़्यादा विश्वास रखते हैं और उनको पता है कि हाँ जो भी हो हम फेल नहीं होंगे, हम फेल होने ही नहीं देंगे। और हर एक पॉइंट पे सपोर्ट करते हैं आपको, ना सिर्फ आइडियाज़ के टर्म्स में बल्कि काम भी करने में। तो ये एक फॉर्मल टीम है जो हमारी है। इसके अलावा जैसा कि मैंने बताया कि जो नेटवर्क है या जो दोस्त हैं वो एक आपके एक्सटेंडेड टीम की तरह काम करते हैं। उनके लिए भी मैं हमेशा सबको ही मैं एक सलाह देती हूँ कि अगर आप स्टार्टअप कर रहे हैं, आप एंटरप्रेन्योरशिप कर रहे हैं, तो कम से कम 5 से 6 लोगों का आपका एक ऐसा कोर ग्रुप होना ही चाहिए जिनके साथ आप हर एक चीज़ शेयर कर सकें, क्योंकि कई बार जहाँ पे हम सोचना बंद कर देते हैं वहाँ पे दूसरे सोचना शुरू कर देते
एक और चीज़ प्रियंका जी, यहाँ पे आप क्या मैसेज देना चाहेंगी उन युवाओं को जो आपसे प्रेरित हो रहे हैं, जो आपकी तरह अपना खुद का एक स्टार्टअप करना चाहते हैं, उन्हें क्या मैसेज देना चाहेंगी आप?
हैं। जैसा कि मैंने पहले भी कहा, बड़ी सोच रखें, ये पहला ही कदम है आपका। और इसके बाद में बहुत बार ऐसा होता है कि हम सोचते बहुत ज़्यादा हैं बट उसके लिए एक्शन नहीं लेते, और क्योंकि हम सोचते हैं कि अच्छा ऐसे होगा, फिर स्टेप 2 में ये होगा, फिर स्टेप 3 में ये होगा, फिर 10 साल बाद ये होगा, और आपको जो आइडिया आया था वो आपने आधे घंटे में 10 साल के अंदर उसको या तो बहुत सक्सेसफुल भी बना दिया और फिर आपने उसको फेल भी कर दिया वहीं के वहीं कमरे में बैठे बैठे। एक्सपेरिमेंट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्टेप 1 लें, ग्राउंड पे आके एक्सपेरिमेंट करें। छोटे छोटे एक्सपेरिमेंट से ही आपको समझ आएगा कि जो आपने आइडिया सोचा हुआ है मन में वो काम करेगा या नहीं करेगा। इसके अलावा आइडिया के बहुत ज़्यादा पीछे ना भागे, क्योंकि एग्जीक्यूशन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे हम जो आज काम कर रहे हैं, हमने नॉर्मल construction के काम से शुरू किया था, ठेकेदारी से शुरू किया था मैं कहूँगी, बट धीरे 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 वो एक ऐसा शेप ले लिया है जो आज इंडस्ट्रीज़ को बहुत ही अच्छी तरीके से मदद कर रहा है।
एक और ट्रेंड जो मैंने आजकल के युवाओं में देखा हुआ है, उनको आइडिया आता नहीं है और दूसरे स्टेप में वो अपनी वेबसाइट बना लेते हैं या फिर उसमें बहुत ज़्यादा हेविली इन्वेस्ट कर देते हैं उन चीज़ों में जो शायद सिर्फ दिखावटी हैं, बट उससे एक्चुअली काम नहीं हो रहा। MVP design करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आप सबसे पहले टेस्ट करें अपने आइडिया को। हमें बहुत ज़्यादा लग जाता है कि हाँ ये तो पक्का चलेगा ही चलेगा, कस्टमर्स इसको लेंगे ही लेंगे। उसका सबसे आसान तरीका है आप देखें आपके कस्टमर कौन होंगे, उनसे जाके पूछ लें, उनको एक बेच के देख लें, अगर वो होगा तो होगा।
बिल्कुल, एक आइडिया को सिर्फ आइडिया ना रहने दें, उसे आगे भी बढ़ाएं, उसे रिसर्च करें और तब जाके वो आपका ख्वाब एक हकीकत में तब्दील होगा। इसके साथ ही दोस्तों वक्त हो चला है आप सभी से अलविदा कहने का, इसी उम्मीद के साथ कि हम फिर मिलेंगे एक नए ख्वाब में, एक नई तमन्ना में, एक नए सपने को जिएंगे। अपनी दोस्त निष्ठा को दीजिए इजाज़त और हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहते हैं प्रियंका जी का, जिन्होंने अपना कीमती वक्त हमें यहाँ पे दिया। Thank you so much. चलते चलते दोस्तों कुछ कहना चाहूंगी आप सभी से। कौन कहता है आसमान में छेद नहीं होता, कौन कहता है आसमान में छेद नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। अलविदा।